बड़ी खबर आपको बता दें पाकिस्तान की जेल में बंद मुंबई हमले का मास्टमाइन हाफ़सईद भारत के प्रतिरफण की मांग पर यून ने हाफ़सईद पर नया अपडेट दिया है जानकारी ये है कि मुंबई आतंकी हमले का मास्चमाइन और फ्रतिबंदित आतंकी संगटन जमात उद्दवा का मुख्या हाफिस साइद पाकिस्तान की जेल में बंद है और वो टेरर फंडिंग के साथ मामलों में दोशी ठहराए जाने के बाद अठतर साल की कैद की सजा काट रहा है के बीच जम्मू कश्मीर इस बार बर्फबारी के लिए तरस गया गुलमर्ग और पहलगाम जैसे इलाकों में सामानिय से बहुत कम बर्फ पड़ी मौसम विभाग का कहना है कि बहाँ आगे भी बर्फ नहीं पड़ने का अनुमान है लेकिन तापमान माइनस पाँच से माइनस चार डिगरी सेल्सियस रह सकता यानि जमु कश्मीर में ठंड तो पड़ेगी लेकिन बर्फ बारी नहीं होगी और जमु कश्मीर के जो इलाके सर्दियों के मौसम में बर्फ से ढके रहते थे उन इलाकों में इस बार दूर दूर तक बर्फ नजर ही नहीं आई गुलमर्ग में तो ऐसे हालात हैं कि परेटक निराश होकर लोटने लगे क्योंकि जन्वरी में बर्फ से सफेद हो जाने वाले गुलमर्ग में इस बार बर्फ ही नहीं पड़ी दूर दूर तक खाली जमीन दिखी सडकें, पहाड और गुलमर्ग के लोग सभी बर्फ बारी का इंतजार करते रहे लेकिन गुलमर्ग की सडकों पर थोड़ी बहुत बर्फ ही नजर आए यह यूँ कहें कि इस बार वहां ऐसी बर्फ पड़ी कि लगा ही नहीं कि बर्फ बारी हुई है इससे सबसे जादा निराश हुए वो लोग जो घूमने के लिए गुलमर्ग आये थी लेकिन बर्फ बारी का मज़ा नहीं उठा पाए आम तोर पर गुलमर्ग में जनवरी के महीने में कमसकम एक फीट बर्फ तो रहती है लेकिन इस बार एक फीट बर्फ वहां दूर की बात हो गई और सडकों और पहाडों पर छिटपुट इलापों में थोड़ी बहुत बर्फ दिखी क्योंकि इस बार घाटी में अच्छी बर्फ बारी नहीं हुई यानि ऐसा वक्त जब उत्तर भारत ठंड से काफ रहा है कश्मीर में सूखा पड़ा हुआ इस बार कश्मीर से जो तस्वीरे आई उनमें कश्मीर की सडकों पर बर्फ बारी का नावो निशान तक नज़र नहीं आए सूरज चमकता दिखा सडकें सूखी नज़र आई बर्फ बारी से सफेद हो जाने वाले पेड भी यूँ ही खड़े रहे मौसम विभाग के मुताबिक पिछले 3-4 साल में ऐसा पहली बार हुआ जब कश्मीर में दिसंबर और जनवरी के महीने में ना के बराबर बर्फ पड़ी